नमस्ते दोस्तों, नमः शिवाय। मैं फिर से आ गई हूँ एक बहुत ही अलग और बहुत ही आसानी से बनने वाला बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी लेके। सोयाबीन की सब्ज़ी आप लोगों ने तो बहुत बार खाई होगी, अलग-अलग तरीके से खाई होगी, बट मैं गारंटी दे सकती हूँ कि ऐसे नहीं खाई होगी। तो एक बार मेरे तरीके से बनाइए और आप शाही पनीर और बाकी चीज़ें खाना भूल जाएंगे। तो देखिए, सबसे पहले मैंने चढ़ा दिया है कढ़ाई, इसमें डाल दिया है थोड़ा सा Sarson ka tel, आधी चम्मच जीरा डाल रही हूँ मैं इसमें, तीन मैं डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, एक मैं डाल रही हूँ तीखी वाली लाल मिर्च, और उसके बाद एक टुकड़ा दालचीनी का डाल रही हूँ, एक मोटी वाली इलायची, तीन हरे इलायची, ये थोड़ा सा पीपल बोलते हैं इसको, गरम मसाला होता है वो, आधा चक्री फूल और थोड़ा सा जावित्री का फूल। इतनी चीज़ें डाली है मैंने। और ये सूखा हुआ लहसुन बहुत बार मसाले में आता है, यहाँ जब हम मसाले का पैकेट लेते हैं ना तो इसमें ड्राइड गार्लिक भी आता है। और उन सब के बाद मैंने डाल दिया है सवा इंच अदरक का टुकड़ा और एक पूरा मैंने लहसुन का गांठ लिया था जिसको छील के उसको भी डाल दिया है। अब इन सारी चीज़ों को थोड़ा-थोड़ा भून लेंगे और उसके बाद मैं इसमें डालूँगी प्याज। तो प्याज मैंने छोटे-छोटे प्याज लिए थे, बट नॉर्मल के हिसाब से आप देखें तो तीन प्याज थे। तो तीन प्याज को मैंने रफली चॉप कर लिया है और इसमें डाल दिया है। अब इसको हम ढक के भुनेंगे और बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है इसको, इसको अप्रॉक्स फिफ्टी सिक्सटी परसेंट भूनेंगे हम। फिर हम आपको दिखाते हैं कैसे कैसे करना है। और बहुत ही टेस्टी बना था ये सोयाबीन की सब्ज़ी। तो देखिए ये प्याज जो है ना वो अप्रॉक्स थर्टी फोर्टी परसेंट भुन चुका है, आप देख सकते हैं कलर चेंज हो गया है। तो अब ना हम यहाँ पे डालेंगे टमाटर। टमाटर मैंने एक ही लिया है, बड़े साइज़ का टमाटर था तो ये मैंने इसमें डाल दिया है। और अब जो प्याज है ना वो थोड़ा सा टमाटर के साथ भुन जाएगा और टमाटर भी सॉफ्ट हो जाएगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ नमक, क्योंकि टमाटर के बाद नमक तो डालना ही रहता है। तो नमक आप लोग सावधानी से डालें, क्योंकि नमक तो थोड़ा भी ज़्यादा हुआ तो ख़राब हो जाएगी सब्ज़ी। और अब इन सबको हम भून रहे हैं, देखिए। और ये टमाटर भी सॉफ्ट हो गया है, प्याज भी सॉफ्ट हो गया है, आप देख सकते हैं, मतलब फिफ्टी सिक्सटी परसेंट हो गया है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ दस बारह काजू और थोड़ा सा मखाना।
और एक कप पानी डाल रही हूँ। इन सबको आपस में अच्छे से मिला देना है और उसके बाद इनको हम थोड़ी देर तक पकाएंगे ताकि जो काजू मखाना जो भी चीज़ें हैं ना बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएं। देखिए थोड़ी देर बाद खोला है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी और कुछ नहीं डाल रही अभी। अब इन सबको आपस में पकाना है मखाना सॉफ्ट होने तक। और सच्ची बता रही हूँ कि सोयाबीन की ये वाली सब्ज़ी खाने के बाद ना आप पूरी फैमिली बिल्कुल फ़ैन हो जाने वाली है। तो ट्राई ज़रूर करिएगा और अगर अच्छा बने तो प्लीज़ कमेंट करिएगा और पसंद आए तो लाइक भी करिएगा। तो देखिए ये तीन चार मिनट में ना पूरा पानी इसका एब्जॉर्ब हो गया है और सारी चीज़ें सॉफ्ट हो गई हैं। तो गैस मैंने बंद कर दिया, इसको छोड़ दिया है ठंडा होने के लिए। ठंडा होने के बाद इसको मिक्सी जार में हम डाल लेंगे और उसमें हम डालेंगे दही। तो मैं इसमें ना दही और बेसिकली दही का मलाई डाल रही हूँ। आप अगर वो ना हो तो दूध भी डाल सकते हैं, दूध की मलाई। और इसको मैंने अच्छे से पीस लिया है। बस ये है दही में बहुत ज़्यादा पानी नहीं होना चाहिए, दही खट्टी नहीं होनी चाहिए। तो ये देखिए बिल्कुल पतला स्मूथ सा पेस्ट बनाना है, बिल्कुल क्रीमी सा, मतलब दरदरा नहीं पीसना है इसको। अब देखिए ये मैंने लिया था सोयाबीन जिसको गर्म पानी में डाल के छोड़ दिया था और ये मेरे पास तीन Soya Chaap बच गए थे। तो मैंने सोचा था ये तीन कहाँ ही बनाऊंगी मैं, तो मैंने कहा चलो इसी में डाल देते हैं, तो इसलिए मैंने लिया है। वैसे ये ज़रूरी नहीं है, मेरे पास था तो मैंने डाल दिया है, अदरवाइज़ आप सिर्फ सोयाबीन से बना सकते हैं। अब मैंने डाला है कढ़ाई में सरसों का तेल। सरसों के तेल में ही मैं चीज़ें बनाती हूँ, वैसे घी में बनाओ तो और अच्छा बनेगा। और उसके बाद ये जो भी सोयाबीन है या फिर थोड़ा सा जो मेरे पास Soya Chaap था, इन सबको ना अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। मतलब डीप फ्राई नहीं करना है, शैलो फ्राई, थोड़ा थोड़ा गोल्डन हो जाए। अभी दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखो जैसे ये थोड़ा थोड़ा गोल्डन हो गया ना हर तरफ से, तो इसको ऐसे करके और निकाल लेना है। और सेम ऑयल में बाकी जो बचे हुए सोयाबीन थे ना उनको भी डाल के मैंने भून लिया है। देखिए थोड़ा थोड़ा ही भुना है, बहुत ज़्यादा नहीं। और अब इसी ऑयल में मैंने थोड़ा सा ऑयल और डाला है, बिल्कुल थोड़ा सा, और दो तेज़ पत्ते डाल दिए हैं। उसके बाद से मैंने डाला है चार लौंग और उसके बाद थोड़ी सी काली मिर्च, मतलब आठ दस के करीब काली मिर्च, और कुछ भी नहीं डाला है। और इनको थोड़ा सा भूनने के बाद ये जो पिसा हुआ मसाला था ना, इसको डायरेक्टली इसमें डाल देना है। साथ में मैंने थोड़ा सा पानी भी खंगाल के डाल दिया है इसमें, ताकि मसाला आराम से भुने और मसाले वेस्ट भी ना हो। तो देखिए सबको डाल दिया है अच्छे से। अब हम इनको अच्छे से चला लेंगे।
और चला के और ढक ढक के इनको हम भुनेंगे थोड़ी देर तक। वैसे तो ऑलरेडी सारी चीज़ें भुनी हुई हैं, बट इस तरीके से बनाने से ना बहुत ही स्वाद बना था। और अगर आप रोटी के पराठे के साथ, किसी भी चीज़ के साथ खाओ, बहुत अच्छा लग रहा था। इवन सोयाबीन से बेटर उसकी ग्रेवी लग रही थी और बहुत टेस्टी, सबको बहुत पसंद आया था घर में। तो और मेरे कहने पे जाने की ज़रूरत नहीं है, अगर हो सके तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। सोयाबीन तो सब खाते ही हैं, सारी चीज़ें, सोयाबीन तो वैसे ही प्रोटीन रिच होता है और इसमें जो भी डाला है मखाना, काजू, सब वैसा ही है, फ़ायदेमंद। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा धनिया पाउडर, आधी चम्मच से थोड़ा सा कम लाल मिर्च पाउडर, और ये जो है ये है garam masala, एक चम्मच से थोड़ा सा कम है, और ये एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा या एक चम्मच फुल आप कह सकते हैं, ये है Soya Chaap मसाला। तो ये मेरे पास था इसलिए मैं डाल रही हूँ, लेकिन ये ऑप्शनल है, अगर ये नहीं है तो आप इसको स्किप कर दें, इसकी जगह पे garam masala थोड़ा सा और एक्स्ट्रा डाल दें, तब भी टेस्ट सेम आएगा, अच्छा आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। मेरे पास पड़ा था ऑलरेडी तो मैंने कहा चलो डाल देते हैं। अब इसको ना हम अच्छे से मिला लेंगे और मिला के इसको थोड़ी देर हम भुनेंगे। और ये देखिए लगभग मैंने डेढ़ दो मिनट बाद खोला है इसको और फ्लेम लो था, तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा भुनने लगा है मसाला। ऑयल तो ऑलरेडी मैंने बहुत कम डाला था, लगभग दो चम्मच, वो भी ऊपर आ गया है, क्योंकि सोयाबीन फ्राई करने में ऑयल तो लगा था बट सोयाबीन तो अभी हमने डाला ही नहीं है। तो ये बढ़िया मसाला भुन रहा है, थोड़ी देर और भुनेंगे हम इसको, उसके बाद देखते हैं क्या करना है। तो देखिए थोड़ी देर बाद मैंने इसको और खोला है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये अमूल का फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ मैं। आप चाहें तो घर की जो दूध की मलाई होती है ना उसको भी डाल सकते हैं, या दही की मलाई डाल सकते हैं। अगर कुछ ना हो तो आप दूध भी डाल सकते हैं, तो भी सेम ही टेस्ट आएगा। मेरे पास था फ्रेश क्रीम तो मैंने उसको डाल दिया, थोड़ा सा ही था, बहुत ज़्यादा नहीं था मेरे पास, होता तो थोड़ा और डाल लेती। और उसके बाद से ना ये क्रीम डालने के बाद लगातार चलाना है ताकि ये जो क्रीम है ना ये फटे नहीं। जब उबलने लग गया है फिर मैंने इसको ढक दिया है। और अब देखिए मैंने दो से ढाई मिनट के बाद खोला है, बिल्कुल लो फ्लेम था। तो ये देखिए क्या शानदार मसाला बिल्कुल बन के रेडी हुआ है, आप देख सकते हैं। एकदम थिक, एकदम क्रीमी और बहुत ही अच्छा कलर आया है और खुशबू तो बहुत ही शानदार आ रही है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ गर्म पानी।
गर्म पानी आप अपने हिसाब से डालिए, जितना आपको ग्रेवी चाहिए वैसे, क्योंकि सोयाबीन डालने के बाद ना वैसे भी पानी थोड़ा सा ना वो एब्ज़ॉर्ब कर लेता है, तो इसलिए हम पानी इसमें डाल रहे हैं। और मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था पानी, तो मैंने थोड़ा सा और डाल दिया है। फिर इसको थोड़ी देर तक हम चला लेंगे और ढक के अब इसको हम चार पाँच मिनट आराम से पकाए हैं। और देखिए चार पाँच मिनट बिल्कुल लो फ्लेम पे चार पाँच मिनट पकाने के बाद तो जो ग्रेवी है वो कम हो गई है और गाढ़ी हो गई है, बहुत ही अच्छी हो गई है। तो अब ये जो फ्राई किया हुआ सोयाबीन है ना, इसको डाल दिया मैंने इसमें। और इसको डाल के और थोड़ा सा मैंने कसूरी मेथी डाला है, एक चम्मच के करीब लेके, और इसको क्रश करके डाल दिया है। अब इन सबको हम चला देंगे और एक से दो मिनट या फिर दो से ढाई मिनट हम इसको पका लेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे। और सब्ज़ी हमारी बिल्कुल रेडी है और खाने में बहुत ही स्वाद स्वाद <laughs> ये स्लिप ऑफ टंग है और किसी भी तरीके से आप खा सकते हैं इसको। और ये देखिए फाइनल लुक, क्या ग्रेवी है, क्या सोयाबीन है, बहुत ही टेस्टी। मतलब सोयाबीन की नॉर्मल आलू सोयाबीन की सब्ज़ी तो हम सब खाते ही हैं, बट कभी ऐसे बना के देखिए। और रेसिपी अगर थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करिए। बहुत डीमोटिवेशन लगता है अगर लाइक नहीं आता है तो। और शेयर भी करिए जो लोग खाना पसंद करते हैं उनको। तो ये बन चुका है, मैंने गैस बंद कर दिया। अब मैं आपको दिखाती हूँ सर्व करके फाइनल लुक। और ये देखो जी, एकदम थिक ग्रेवी बनी है और बहुत ही क्रीमी और सोयाबीन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट था। तो प्लीज़ एक बार आप लोग ऐसे ज़रूर बनाएं, खाएं और कमेंट करके बताएं कि कैसा बना था। Bye bye.